हेलो my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज मैं आपको अगस्त महीने से बैक टेस्टिंग करके बताऊंगी कि आपको किस तरीके से मार्केट को देखना चाहिए। केवल और केवल एसएल की स्थिति पता होने से आप कैसे जान सकते हैं कि आपको मॉर्निंग ट्रेड में कॉल की तरफ जाना चाहिए, पुट की तरफ जाना चाहिए, मार्केट क्या करेगा। ओके, मॉर्निंग स्ट्रैटेजी को आपको किस तरीके से देखना चाहिए, केवल एसएल की स्थिति देख के आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि मार्केट में करेक्शन आना चाहिए या मार्केट ऊपर की तरफ उठना चाहिए। इसके लिए बस दो तीन रूल्स हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, एक तो मेरा सबसे बेसिक रूल है जो मैं बहुत बार बताती हूँ, मगर जो लोग नए देख रहे हैं उनके लिए एक बार बता रही हूँ। देखिए, मार्केट यहाँ पे कितना ज़्यादा डायरेक्ट गिरा है। ये तीस मिनट का टाइम फ्रेम है banknifty का, तो एक एक कैंडल बहुत बहुत टाइम की है, तो आप इस बात का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। और एक बात और मैं कहना चाहूँगी वीडियो शुरू होने से पहले कि प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप सीख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स के साथ अगर आप सीखेंगे तो वो चीज़ आपके दिमाग में बैठेगी और अच्छी तरीके से आ पाएगी और उसको प्रैक्टिकली आप चलते मार्केट में यूज़ कर पाएंगे। देखिए, ये यहाँ पे कैंडल कितनी अच्छी गिरी, तो बहुत बड़ी कैंडल है, काफ़ी बड़ी कैंडल है। किसी ने किसी भी सेटअप के थ्रू अगर ये आइडेंटिफाई करा है कि मैंने पुट लेनी है यहाँ पे, अगर यहाँ पे आपने पुट ली है तो ये कैंडल जब बनी होगी हरी वाली तो आप निकले होंगे, नहीं निकले होंगे। इसका मतलब पोजीशन आपने स्क्वायर ऑफ कर दी होगी, यानी कि इसका मतलब क्या है कि यहाँ मार्केट में कोई पैसा नहीं पड़ा है। सबने जिसने भी पुट का ऑर्डर लगाया था उन्होंने अपनी मनी जो है निकाल ली है मार्केट से, यानी कि यहाँ पे कोई भी पैसा नहीं पड़ा है। इसका मतलब क्या हो जाता है कि मार्केट ऐसे जैसे नीचे गिरा तो वो इस तरीके से ऊपर नहीं आ जाएगा इस लेवल को टेस्ट करने के लिए। इसका मतलब ये है। अब देखिए, मार्केट यहाँ पे आया, यहाँ तक आया, मगर आप ये भी समझिए कि मार्केट कितना ज़्यादा देखिए डब्लू बुलिश पैटर्न बना के और कितना ज़्यादा टाइम निकाल के तब आया। ओके, तो इस बात से ये समझिए कि जब यहाँ पे पैसा नहीं पड़ा है तो मार्केट ऐसे इस तरीके से बाउंस ऊपर की तरफ नहीं कर पाएगा। ओके, तो आपको ऐसे में क्या करना चाहिए, आपको दोबारा से पुट का दृष्टिकोण रखना चाहिए। देखिए, जैसे ही इस हरी कैंडल का लो कटा तो आपको मार्केट फिर से नीचे गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। ओके, तो मेरे ख्याल से आप ये मेरा फर्स्ट कॉन्सेप्ट समझे होंगे। दूसरा कॉन्सेप्ट देखिए, इसमें मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर मार्केट में मान लीजिए इस तरीके से बहुत सारी स्विंग्स हैं और मार्केट यहीं पे यहाँ पे कहीं ऊपर खुल रहा है, तो आपको यहाँ पे क्या एक बेड ऑफ कैंडल्स मिलता है, यानी कि एक सपोर्ट लेवल मिलता है अगर मार्केट ऊपर खुल रहा है तो। तो आपको ये देखना चाहिए कि इस लेवल पे मार्केट अगर इस तरह नीचे आ रहा है तो आपको ये ज़रूर देखना चाहिए कि क्या मार्केट इस लेवल पे सपोर्ट लेके ऊपर जाता है, क्योंकि इस लेवल पे मार्केट में बार-बार नीचे की तरफ जब मार्केट था तो रिवर्सल आया है, तो अब ये लेवल मार्केट के लिए सपोर्ट लेवल बन गया है, यानी स्ट्राइक प्राइस में कोई ना कोई तो ऐसी बात है कि मार्केट इसे रिस्पेक्ट दे रहा है, तो अगर ऊपर से नीचे गिर रहा है तो अब भी इसे रिस्पेक्ट देनी चाहिए।
तो आपको ये देखना चाहिए कि क्या मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ निकल रहा है। वो आप कैसे देखेंगे, यहाँ पे कोई डोजी वगैरह बनेगी या कोई कैंडल इस तरीके की बनेगी पाँच पे तीन मिनट पे, अगर आपको उसका हाई कटता हुआ दिखाई दे उस कैंडल का, मान लीजिए यहाँ पे कोई कैंडल बन रही है, इसका हाई आपको कटता हुआ दिखाई दे एक अच्छी स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल से, तो आप समझ सकते हैं कि ये कॉल की तरफ का पैटर्न अब जाएगा, अब ट्रेड जो है वो कॉल की तरफ जाएगी। ओके, ये इसका मतलब होता है कि मार्केट ने सपोर्ट लिया। अब इसी तरीके से अगर दूसरा पहलू ये है कि अगर मान लीजिए मार्केट यहाँ पे, अगर मान लीजिए मार्केट यहाँ पे बार बार जो है बार बार इस तरीके से रिवर्सल ले रहा है, इसका मतलब मार्केट इस लेवल को बार बार रिस्पेक्ट दे रहा है और यहाँ पे जब भी प्राइस आ रहा है तो वहाँ से रिवर्सल ले रहा है। तो अगर प्राइस नीचे से ऊपर जा रहा है और यहाँ पे आ रहा है, बार फिर से यहाँ पे आ रहा है, तो आप ये देखेंगे कि देखने की कोशिश कीजिए कि क्या प्राइस यहाँ से दोबारा रिवर्सल लेता है। अगर आपको यहाँ पे रिवर्सल लेता हुआ दिखाई देता है तो आपको यहाँ पे पुट साइड की ट्रेड के बारे में सोचना चाहिए। जैसे मैंने आपको कॉल साइड का बताया था, इसमें भी यही है कि आपको यहाँ पे अगर कोई कैंडल दिखाई दे रही है और एक अच्छी बियरिश कैंडल से मार्केट उसका लो काट देता है तो आप समझ सकते हैं कि ट्रेड अब पुट की तरफ जानी चाहिए। बस ये तीन रूल्स हैं, इन्हें ध्यान में रखेंगे तो आप चीज़ों को बहुत बहुत ही अच्छी तरीके से कर पाएंगे। तो आइए अगस्त का जो महीना था उससे आप हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये जो चार्ट बन रहा है इसमें आप ये देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट कितना ज़्यादा सपोर्ट ले रहा था। ये यहाँ पे बार बार यहाँ पे इस लेवल पे बाइंग डल रही है, यहाँ से बाइंग डल रही है, यहाँ से बाइंग डल रही है। इस सब सपोर्ट लेवल को मार्केट ने तोड़ा है और मार्केट यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन हुआ है। तो इस गैप डाउन में हम ये देखने की कोशिश करते हैं, को हमें करना चाहिए कि क्या होना चाहिए। आप खुद बताइए। देखिए नीचे तो इसमें कोई चार्ट है नहीं, ऊपर की तरफ यहाँ पे चार्ट है। तो आप इसमें खुद बताइए कि यहाँ पे ये जो इतनी बड़ी कैंडल आई है, इतनी बड़ी जो लाल कैंडल आई है, उसके बाद एक ये हरी कैंडल आई है, तो इसका क्या मार्केट ने हाई निकाला? क्या इसका हाई निकाला? नहीं निकाला। इसका लो निकाला ना, तो आपको ये दिखाई देगा मार्केट पुट की तरफ जाता हुआ। क्यों पुट की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा? क्योंकि देखिए मार्केट ने अभी तो सपोर्ट तोड़ा है, अभी तो मार्केट ने सपोर्ट तोड़ा है। जब मार्केट ने सपोर्ट तोड़ा है तो इस लेवल पे जो भी बायर बैठे होंगे, जितने भी बायर इस लेवल पे बैठे होंगे, वो मार्केट की पहली कैंडल आने से ही ट्रैप हो गए होंगे। सबके ऑर्डर, सब उन्होंने पैसा स्क्वायर ऑफ कर लिया होगा। तो ऐसे में क्या होगा, कॉल की मूवमेंट आना तो इम्पॉसिबल है ना। तो इस वजह से मार्केट एसएल क्रिएट करने की वजह से नीचे की तरफ करेक्शन ले रहा है। ओके, इस बात को समझिए। अब देखिए मार्केट में इस लेवल से ये मार्केट स्टार्ट हुआ था, अगले दिन भी इसी लेवल पे आ रहा है। जब ऊपर एसएल ही नहीं है, ऊपर एसएल ही नहीं है तो क्या होना चाहिए? जब यहाँ पे एसएल कल नहीं थे तो आज कैसे हो जाएंगे? जब मार्केट अभी तो नीचे की तरफ गया है ना, ऊपर की तरफ तो इसने कोई एक्शन ही नहीं करा है, तो फिर आज भी मार्केट में करेक्शन आना चाहिए। तो देख सकते हैं आप मार्केट में करेक्शन आया है।
फिर इसके बाद देखिए मार्केट में क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे भी एक डायरेक्ट मूव है, थोड़ी बहुत इसने यहाँ पे ये करी है, फिर एक डायरेक्ट मूव है मार्केट में, ठीक है। तो इसी लेवल से मार्केट ने रिवर्सल लिया है। यहाँ पे डायरेक्ट मूव होने की वजह से कोई एसएल नहीं है, तो क्या होना चाहिए, मार्केट में करेक्शन आना चाहिए। और आगे चूंकि इसे कॉल की तरफ जाना है तो ये जो इसका लास्ट सपोर्टिंग प्राइस है, ये प्राइस इससे ऊपर ही रहा है। देखिए तो ये आपको चाहे बैठता बिठाता जा रहा है, मगर आपको पुट की तरफ तो नहीं दिखाई रहा है, दिखाई दे रहा है ना जाते हुए, आपको कॉल की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है। अब आप इसमें ये देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे एसएल इकट्ठे हो रहे हैं, यहाँ पे क्या है, ट्रेंड लाइन बन रही है ना बायर्स की, ये एसएल इकट्ठे हो रहे हैं, मगर मार्केट कहाँ ओपन हो रहा है, ये देखिए मार्केट में क्या हो रहा है, देखिए मार्केट में एक अच्छी खासी ये एक लाइन दिखाई दे रही है या एक सपोर्ट लेवल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो मार्केट ने क्या किया है, इस सपोर्ट लेवल से यहाँ पे आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में यहाँ पे तो एसएल है ही नहीं, क्योंकि अगर इसे जाना होता तो इस दिन चला जाता, इस दिन चला जाता, इस दिन चला जाता, यहाँ से चला जाता, मगर ये तो कभी भी नहीं गया। तो ऐसे में क्या है, वैसे भी मार्केट ने एक डिसीजन कैंडल बना दी है स्टार्टिंग में ही, सुबह मतलब पहले उसमें ही डिसीजन कैंडल बना दी है। अगर आपको डिसीजन कैंडल का वीडियो चाहिए तो आप यूट्यूब पे जाके लिखिए market mirror market mirror candle, आपके सामने डिसीजन कैंडल का वीडियो आ जाएगा। तो जब ऊपर एसएल पहले भी नहीं थे तो अब कहाँ से आ जाएंगे ऊपर एसएल? तो आपको क्या दिखाई देगा, आपको इसमें वेट करना है पुट साइड की ट्रेड का, मगर चूंकि नीचे एक सपोर्ट है तो आप इसमें यहाँ तक के टारगेट बुक करने की कोशिश करें। तो आप देख सकते हैं आपको यहाँ तक पे यहाँ पे पुट साइड की ट्रेड मिली है और आपको यहाँ तक के टारगेट मिले हैं सपोर्ट तक के। ओके, अब इसमें देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट ले रखा है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बायर बैठ रहा है, यहाँ पे भी मार्केट में एसएल है ट्रेंड लाइन के रूप में सेलर की, मगर मार्केट ने क्या किया, मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ है, गैप डाउन ओपन हुआ है तो इसमें क्या संभावना बनती है कि सपोर्ट टूटा है तो एसएल तो यहाँ पे भी हैं, ये सेलर के एसएल हैं और ये पिछले दिन के बायर के एसएल हैं। बस हमें ये देखना है कि प्राइस क्या करता है, प्राइस जो लोएस्ट स्विंग बनाई थी प्राइस ने, प्राइस उसका सपोर्ट लेता है या नहीं लेता है। तो ये देखिए ये जो लेस लास्ट लेवल था इसका प्राइस ने यहाँ से सपोर्ट लिया है। पहले तो इन बायर को ख़त्म किया इन दो लाल कैंडल से, फिर उसके बाद क्या किया, इस लाइन पे सपोर्ट लेके प्राइस ऊपर गया है। ओके, और ऊपर चूंकि एसएल नहीं है इस वजह से प्राइस ने इसी लेवल से रिवर्सल लिया है। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डायरेक्ट मूव है तो मार्केट ने यहाँ पे एसएल ख़त्म भी कर दिए हैं और ऊपर तो एसएल है ही नहीं। मगर इस लेवल पे मार्केट ने क्या किया है, इस लेवल पे बहुत ज़्यादा सेलर बिठाया है क्योंकि इस लेवल से बार बार रिवर्सल आ रहा है, तो ये एक रिजेक्शन लेवल हो चुका है।
अब देखिए अगले दिन क्या हो रहा है मार्केट में। अगले दिन मार्केट में या तो यहाँ पे सेलर है या फिर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बायर है। ये दो एसएल मौजूद है मार्केट में। तो ऐसे में क्या होना चाहिए, ऐसे में ये होना चाहिए कि अगर मार्केट यहाँ पे खुल रहा है तो पहले देखिए मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने इस लेवल तक ट्रैपिंग करी, जितने भी बायर वायर बिठाने थे वो सब बिठाए इसने, बहुत ज़्यादा ट्रैपिंग करी मार्केट ने, क्योंकि देखिए यहाँ पे डायरेक्ट एसएल नहीं थे तो यहाँ पे मार्केट ने खूब ज़्यादा ट्रैपिंग करी। मगर जैसे ही मार्केट ने ये सपोर्ट लेवल तोड़ा तो यहाँ पे जो बायर मौजूद था उनके एसएल लेने के लिए मार्केट ने अच्छी खासी मूवमेंट करी है। मगर ये मूवमेंट ऐसी नहीं है कि आपको इतनी लंबी मूवमेंट मिल जाएगी, क्योंकि ये जो एसएल हैं वो यहीं पे होंगे, मतलब इसके लिए कितने एसएल होंगे, इसके एसएल ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक होंगे, तो यहीं तक ये मार्केट इसको लेने के लिए आया है। ओके, अब देखिए ये इसका सपोर्ट प्राइस है, ये जो यहाँ पे इतना ज़्यादा कंसोलिडेशन किया है ये इसका सपोर्ट प्राइस है। तो मार्केट ने सपोर्ट प्राइस से क्या किया है, सपोर्ट प्राइस से यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ चला है। ये देखिए यहाँ पे ये जो हरी कैंडल है इसका हाई इस कैंडल ने काटा, तो आप देख सकते हैं आपको कम से कम यहाँ तक के टारगेट इसमें सेफली मिल जाएंगे। तो आपको इतने अच्छे टारगेट्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो एसएल की स्थिति पता होनी चाहिए सिर्फ मार्केट में। अब देखिए इसमें कहाँ एसएल है, इसमें यहाँ पे सेलर के एसएल हैं और इसमें क्या है, देखिए ये बहुत ज़्यादा डायरेक्ट मूव है, इस वजह से यहाँ पे एसएल नहीं है, तो मार्केट एकदम से नीचे नहीं आ सकता। जैसे कि मैंने आपसे बहुत बार कहा मार्केट ऐसे नीचे नहीं आ सकता। और ये क्या है मार्केट में, ये एक सपोर्ट लेवल है, ये जो इस तरह से स्विंग बनती है, ये जो एक इस तरीके से स्विंग बनी हुई है ऊपर से गिरते हुए मार्केट के लिए, ये एक सपोर्ट का काम करती है। तो मार्केट नीचे तो आया है, तो इसमें आप ये देखें, देखिए डब्लू बनाने की कोशिश कर रहा है, तो आप ये ज़रूर देखें कि ये जो सपोर्ट प्राइस है, ठीक है, ये डब्लू मिडल का कॉन्सेप्ट भी कहती हूँ मैं इसे, और जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं वो जानते होंगे डब्लू मिडल का कॉन्सेप्ट है ये। तो इस प्राइस पे सपोर्ट ले रहा है या नहीं ले रहा है मार्केट, तो आप ये देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए रिजेक्शन कैंडल बन रही है, जो नए लोग हैं उन्हें नहीं पता होगा, उनके लिए बता रही हूँ। देखिए जो रिजेक्शन कैंडल होती है इस तरीके से, इन्वर्टेड हैमर कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, ये मार्केट का टॉप डिफाइन करती है, जिसमें बॉडी यहाँ पे ऊपर की तरफ ज़्यादा होती है, नीचे की तरफ बहुत कम होती है, या कुछ सूरतों में यहाँ पे नीचे की तरफ इसकी बॉडी होती ही नहीं है। ये देखिए ये है रिजेक्शन कैंडल, तो ये मार्केट का टॉप डिफाइन करती है। तो ऐसी सूरत में देखिए जब इसने इसका हाई निकाला है अच्छी तरीके से मारूबोजू से, तो आप देख सकते हैं ये जितना ट्रेंड लाइन मार्केट ने इकट्ठा किया था सेलर के रूप में, आपको मार्केट यहाँ पे ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, देखिए ऊपर तो एसएल है ही नहीं मार्केट में, ठीक है, यहाँ पे एसएल, यहाँ पे है सेलर, मगर मार्केट ने क्या किया, इन सेलर को लेने नहीं गया, मगर ये समझ नहीं आ रहा है कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। तो ऐसी सूरत में आपको सपोर्ट पे देखना है प्राइस क्या करेगा। सपोर्ट पे अगर सपोर्ट लेके ऊपर चल रहा है तो आप ऊपर की तरफ चल सकते हैं आराम से, अब ये सपोर्ट प्राइस है, यहाँ तो वैसे ही एसएल नहीं है, तो इसी प्राइस पे अगले दिन भी मार्केट ने क्या किया है, सपोर्ट लिया है। देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया है और आपको यहाँ पे अच्छे टारगेट्स यहाँ पे दिए हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो ये वाला दिन था इसमें यहाँ पे क्या किया था इसने, ये कितनी अच्छी मूव गई थी, तो इसमें यहाँ पे एसएल नहीं थे, मगर इसने क्या किया, पुराने दिन से यहाँ पे क्या किया, पुराने दिन से यहाँ से रिवर्सल लिया, यानी कि यहाँ पे पुराने दिन के यहाँ पे ऊपर की तरफ के एसएल लेने नहीं गया। ये जो पुराने दिन का यहाँ पे ये वो था, ये जो ये जो कैंडल थी, यहाँ से इसने रिवर्सल लिया, नीचे की तरफ आया, मगर हमें क्या पता है, हमें एक सपोर्ट प्राइस पता है बस। तो हम इस सपोर्ट प्राइस पे देखते हैं कि क्या करता है मार्केट, क्योंकि यहाँ तो जाना नहीं है इसने, क्योंकि यहाँ एसएल नहीं है, तो इस सपोर्ट प्राइस पे प्राइस ऊपर उठ रहा है। तो आप यहाँ पे जब ये वाली कैंडल यहाँ पे ये जो ये सपोर्ट प्राइस पे ये कैंडल बन रही है, ये ऊपर की तरफ काट रही है और ये 30 मिनट का टाइम फ्रेम है, छोटे टाइम फ्रेम पे आपको पहले ही कोई कैंडल मिल जाएगी। तो चूंकि यहाँ पे स्विंग है यहाँ पे, तो इस स्विंग तक के आपको टारगेट आराम से मिल जाने चाहिए। और देखिए यहाँ पे जो मार्केट में सेलर थे, तो आप देख सकते हैं प्राइस ने क्या किया है, प्राइस ने, मैं आपको कर्सर से दिखा देती हूँ, ये देखिए इसका प्राइस ने क्या किया है, इसका यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, यानी कि यहाँ पे जो भी सेलर था मार्केट ने उसको ले लिया है, इसका प्राइस का ब्रेकआउट दिया है। तो अब ये वाले जो सेलर के एसएल थे यहाँ पे वो फिनिश हो चुके हैं। अब मार्केट में आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा डायरेक्ट मूव है, तो यहाँ पे एसएल है नहीं, ओके, ऊपर तो एसएल है ही नहीं। यहाँ पे मार्केट में क्या दिखाई दे रहा है कि डब्लू बना रखा है, यानी कि यहाँ पे एक डब्लू मिडल का सपोर्ट आपको दिखाई दे रहा है, तो ऊपर एसएल नहीं है और ये क्या है, एक डायरेक्ट मूव है, इस वजह से यहाँ पे एसएल नहीं है। तो आपको क्या दिखना चाहिए, आपको लगना चाहिए कि मार्केट में यहाँ पे कंसोलिडेशन होना चाहिए, या आप ये देखें कि सपोर्ट प्राइस पे आके प्राइस क्या करता है, सपोर्ट लेके ऊपर बढ़ता है, तो आप क्या करें, आप ये करें कि इस प्राइस पे आप कोई भी छोटी डोजी ढूंढ के उसका अगर मार्केट में हाई कटता दिखाई दे तो आप एक कॉल की मूवमेंट ले सकते हैं पहली स्विंग तक की। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे ये हो रहा है कि मार्केट इतना कंसोलिडेट हो रहा है और यहाँ पे मार्केट में क्या एक सपोर्ट है, सपोर्ट से प्राइस ऊपर उठने की कोशिश कर रहा है, मगर ऊपर तो एसएल है ही नहीं। मगर अगर आप ये सुबह को प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे हैं कि ये ऊपर उठ रहा है, तो ऐसे में क्या होना चाहिए, ऐसे में ये होना चाहिए कि आपको कॉल साइड की जगह पुट साइड की ट्रेड का सोचना चाहिए, क्योंकि ऊपर तो एसएल है ही नहीं और प्राइस ने क्या किया है, सपोर्ट प्राइस का सपोर्ट लिया है। तो हमें ये ढूंढना है कि हमें कहाँ पे पुट की ट्रेड लेनी है। ओके, तो ये कैंडल देखिए, ये, ये रिजेक्शन कैंडल टाइप कैंडल बन रही है, जैसे ही इसका लो कटे तो आपको पुट साइड में ट्रेड यहाँ पे मिल जाएगी। मार्केट बिल्कुल इसी लेवल से रिजेक्शन ले रहा है और इस लेवल से सपोर्ट ले रहा है। तो अगर आप रिजेक्शन लेवल का ट्रेड पकड़ सकते हैं कि मार्केट जो है यहाँ से रिजेक्शन होके आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पकड़ पा रहे हैं तो आप ये देखिए कि मार्केट सपोर्ट लेवल पे आके कहाँ सपोर्ट ले रही है। ओके, मार्केट ने कहाँ पे सपोर्ट ली है, तो आपने देख, आप देख सकते हैं कि मार्केट जो है डब्लू मिडल को नहीं तोड़ रही है और जो लास्ट प्राइस है उससे प्राइस ऊपर ही है। ओके, तो फिर उसको कॉल में जाना लाजमी है। और इस दिन भी चूंकि ऊपर एसएल नहीं है तो आपको प्राइस कंसोलिडेट होते हुए ही दिखाई देगा। और इस कंसोलिडेशन में क्या हो रहा है, मार्केट यहाँ पे बायर बिठा रहा है, इस लेवल पे बायर बिठा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मार्केट में बायर बैठ रहा है। और देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे मार्केट में सेलर बैठ रहा है। अब यहाँ पे ऊपर तो एसएल है ही नहीं, तो मार्केट ने क्या किया, फिर से यहाँ से ओपन हुआ तो इसने नीचे की तरफ आएगा, करेक्शन लेगा, क्योंकि ऊपर एसएल नहीं है तो एक करेक्शन पुट की तरफ आएगा। कहाँ तक, to the next support level, यहाँ पे सपोर्ट लेवल तक मार्केट में आपको पुट की तरफ का आता हुआ दिखाई दे रहा है मार्केट। फिर ये सारे दिन कंसोलिडेट होता रहा। अब देखिए यहाँ पे सितंबर की तरफ है चार्ट, देखिए इसमें आपको ये भी दिखाई देगा कि कंसोलिडेशन के जो दिन होते हैं उनमें आपको कैसे ट्रेड लेनी है। देखिए मार्केट ने बिल्कुल यहीं से रिवर्सल लिया है। ओके, ये तो मैंने आपको चार्ट बता दिया था सितंबर यहाँ से ऊपर देखिए यहाँ पे ओपन हुआ है, तो ऊपर जाने का मतलब क्या है, जब ऊपर तो ऐसा ही नहीं है तो क्या होना चाहिए, मार्केट में करेक्शन होना चाहिए। आपको करेक्शन दिखाई दे रहा है। इस सपोर्ट लेवल पे आके आज भी प्राइस ने सपोर्ट लिया है। ओके, और सारे दिन ये कंसोलिडेट होता रहा, यानी कि इसने यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बायर बिठा दिया, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बायर बिठा दिया, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बायर बिठा दिया, और यहाँ पे तो देखिए डब्लू है ही। ठीक है, ये चीज़ आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इतना अच्छा ट्रेंड लाइन बनाया सेलर का, तो उसको लेने के लिए मार्केट ऊपर गया, मगर आप देख सकते हैं कि ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाया। क्यों? क्योंकि इसके बाद ऊपर ज़्यादा नहीं जा पाया, क्योंकि ऊपर एसएल नहीं है, इस वजह से। अब देखिए ये डायरेक्ट मूव हो गई, तो इसलिए यहाँ पे एसएल नहीं है। ओके, डायरेक्ट मूव की वजह से एसएल नहीं है। तो इसमें यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक लेवल आपको दिखाई दे रहा है। प्राइस क्या है, प्राइस कहाँ खुल रहा है, प्राइस यहाँ पे खुल रहा है, मतलब यहाँ पे खुल रहा है। एक रेड कैंडल बनी तो इस सपोर्ट लेवल पे आया प्राइस। नीचे अगर जाएगा, देखिए अगर ये प्राइस सपोर्ट तोड़ेगा तब तो फिर ये वाले एसएल लेने जाएगा ना, क्योंकि इसके बाद तो यहीं पे एसएल है, यहीं पे बायर बैठा है। मगर प्राइस ने क्या किया, इसी लेवल से सपोर्ट लिया। यहाँ पे देखिए ये डोजी बन रही है एक इंडिसाइसिव, इस डोजी का आपको हाई कटता दिखाई दे तो आपको आराम से ऊपर की तरफ की ट्रेड मिलेगी। यहाँ पे क्या है देखिए, यहाँ पे फिर सपोर्ट लेवल बनाया मार्केट ने, ऊपर की तरफ अगले दिन खुल रहा है तो ऊपर तो कुछ है ही नहीं, तो क्या होना चाहिए, करेक्शन आना चाहिए, तो आपको पुट की तरफ की ट्रेड मिलेगी। अगर आप ये जस्टिफाई कर पा रहे हैं किसी कैंडल का लो काटा मार्केट ने, तो आपको यहाँ तक के टारगेट इसमें आराम से बुक करने चाहिए। ओके, यहाँ पे भी बायर बिठा दिया, यहाँ पे फिर बायर बिठा दिया, यहाँ तो बायर था ही, यहाँ पे भी बायर बिठा दिया, यहाँ पे भी बायर बिठा दिया, यहाँ पे डब्लू बना के ऊपर चल ही रहा है तब से। तो आप देख सकते हैं कि एक अच्छी खासी ट्रेंड लाइन बना दी है मार्केट ने। अब क्या हो रहा है, अब इसने इसने सपोर्ट तोड़ दिया। देखिए यहाँ पे जो सपोर्ट बन रही थी मार्केट में, इसने सपोर्ट तोड़ दी, इस लेवल से मार्केट में रिवर्सल आया। तो ऑब्वियसली अगर सपोर्ट तोड़ रहा है तो ये जो इतने दिन की ये ट्रेंड लाइन बन रही थी, इन्हें लेने के लिए इस गया नीचे, एक के बाद एक रेड कैंडल गिराता हुआ धुआंधार नीचे गिरा है।
उसके बाद देखिए चूंकि यहाँ पे डब्लू मिडल है, यहाँ पे देखिए डब्लू मिडल है, तो प्राइस आपको इसी जोन में ऊपर मतलब यहाँ पे कंसोलिडेट होता हुआ दिखाई दे रहा है, संभलता हुआ दिखाई दे रहा है। इस लेवल पे संभल रहा है जहाँ पे ये डब्लू संभल रहा था, मैं पेन से बता देती हूँ, जहाँ पे ये लेवल पे संभल रहा था प्राइस, यहाँ पे भी उसी लेवल पे आपको प्राइस संभलता हुआ दिखाई दे रहा है, डब्लू बनाता हुआ। ओके, फिर यहाँ से डब्लू मिडिल से सपोर्ट लेता हुआ, इस तरह नीचे आके डब्लू मिडिल से सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की तरफ ही प्राइस आपको जाते हुए दिखाई दे रहा है। तो एक एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल उस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ कि आपको चीज़ें समझ में आए कि आपको चार्ट की दिशा कैसे देखनी है। ये देखिए अगले दिन यहाँ पे ये 9 तारीख का चार्ट है, ये यहाँ पे ये प्राइस क्या है, इतना लंबा गिरा है मार्केट, तो यहाँ पे देखिए कोई असल है नहीं, नीचे कोई असल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट डब्लू बना के बैठा है इधर के चार्ट में। तो अगर ये नीचे गिर रहा है तो क्यों गिर रहा है, हमें इसके नीचे गिरने पे नहीं जाना चाहिए, हमें ये देखना चाहिए कि प्राइस क्या करता है। वैसे भी देखिए ये जो कैंडल्स हैं आपस में न्यूट्रलाइज हो जाती हैं, मतलब कि जितना सेलर आया उतना बायर, जितना सेलर ने गिराया उतना बायर ने चढ़ा दिया, इसका मतलब ये हो जाता है। तो एक तरीके से प्राइस ने क्या किया है, प्राइस ने इसी लेवल से सपोर्ट लिया है। ओके, और फिर प्राइस यहाँ पे ऊपर की तरफ ही है, तो बाइंग आएगी इसमें, आपको इसमें पुट की तरफ नहीं देखना है क्योंकि नीचे चार्ट में असल नहीं है, आपको ये देखना है कि प्राइस कहाँ से ऊपर होने की तरफ कर कोशिश कर रहा है। देखिए हरी कैंडल का टॉप इस कैंडल ने काटा, ये जो ये वाली कैंडल थी, तो आपको अब इसमें कॉल की तरफ देखना चाहिए कहाँ तक के टारगेट मिलेंगे आपको, कम से कम ये, क्योंकि ये कैंडल है यहाँ पे, यहाँ तक के टारगेट आपको कम से कम मिलेंगे। देखिए मार्केट ने अभी यहाँ से सपोर्ट तोड़ा है, अब की बार इस लेवल से रिवर्सल आया है, तो एक करेक्शन आना चाहिए मार्केट में, क्योंकि यहाँ तो बायर जो था वो तो ख़त्म हो चुका है मार्केट में। अब तो यहाँ जो भी होगा वो सेलर होगा, और सेलर के लिए मार्केट ऐसा, मार्केट मतलब यहाँ पे जस्ट सेकेंड, सेलर के लिए क्या करता मार्केट, ये वाली नेक्स्ट रेड कैंडल ना घेरता, इस कैंडल के बाद हरी कैंडल घेरता। अगर यहाँ पे सुबह हरी कैंडल भी नहीं घेरी इसने, तो कम से कम इस कैंडल के बाद एक हरी कैंडल डाल के जो है ऊपर की तरफ चढ़ता, तभी तो ये सेलर निकलता, मगर इसने नहीं किया ऐसा। इसने क्या किया, अब ये नीचे भी नहीं आ सकता पूरा क्योंकि यहाँ पे तो डायरेक्ट एसएल है ही नहीं, तो इसने क्या किया, इस कैंडल तक के आपको टारगेट दिए हैं और इस लेवल से रिवर्सल लिया है, और ज़्यादा नीचे जा नहीं सकता क्योंकि एसएल है नहीं मार्केट में, ठीक है। यानी इन सेलर को निकालने तो जाएगा मगर नचा कर जाएगा, इस तरीके से आपको समझना चाहिए। अच्छा ओके, यहाँ पे देखिए बायर की ट्रेंड लाइन बनाई है, अगले दिन क्या हो रहा है, यहाँ पे खुल रहा है, थोड़ा सा ट्रैप किया, थोड़ा सा इन बायर्स को निकाला, फिर इसमें क्या हो रहा है देखिए, इसमें ये हो रहा है, हमें ये पता है कि ये हमारे पास सपोर्ट लाइन है, ये हमारे पास रिवर्सल लाइन है, यहाँ पे प्राइस आपको यहाँ से पुट की तरफ गिरते हुए दिख रहा है, यहाँ से प्राइस आपको कॉल की तरफ बढ़ते हुए दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ से अच्छा खासा रिवर्सल लिया चार्ट ने, तो आपको इसमें रिवर्सल साइड की तरफ देखना चाहिए क्योंकि ऊपर के एसएल लेने ये यहाँ पे नहीं गया, यहाँ पे नहीं गया।
यहाँ पे नहीं गया तो ये यहाँ पे क्या जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको सोचना चाहिए। या यहाँ पे देखिए दो रिजेक्शन कैंडल बन रही है, किसी भी कैंडल का टॉप काटा क्या इसने, बॉटम ही तो काटा है ना। अगर बॉटम काटा है तो आपको पुट की तरफ की ट्रेड लेनी चाहिए। कैंडल वाइज मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे इसने अच्छी खासी सेलर की ट्रेंड लाइन बना रखी है, यहाँ पे भी इसने सेलर इकट्ठा कर रखा है और यहाँ पे भी इसने सेलर इकट्ठा कर रखा है। तो अब की बार क्या कर रहा है, प्राइस फिर सपोर्ट लेवल पे आया और ये जो इसका लास्ट सपोर्ट था यहाँ से इसने सपोर्ट ली, ठीक है, यहाँ से इसने सपोर्ट ली और आपको ये कॉल की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है। मतलब चार्ट ने अपनी सपोर्ट नहीं तोड़ी, नीचे नहीं आया, सपोर्ट लेते हुए चार्ट ऊपर की तरफ आपको जाते हुए दिखाई दे रहा है। उसके बाद देखिए जब चार्ट इतना ऊपर चढ़ा है तो यहाँ पे इसने एसएल खत्म कर दिए हैं। अब यहाँ पे ऊपर की तरफ खुल रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ खुल रहा है तो ऊपर तो देखिए एसएल है ही नहीं, तो इसे एक करेक्शन तो लेना चाहिए। मगर अगर नीचे एसएल नहीं है तो क्या करना चाहिए, इसे यहाँ से ये जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इसका सपोर्ट आपको, ये देखिए इसको सपोर्ट लेना चाहिए। ओके, तो इसने सपोर्ट ली है, बल्कि यहाँ पे देखिए आपको यहीं से सपोर्ट इसमें दिखाई दे जाएगा। जो कैंडल यहाँ पे ऊपर से गिरते हुए चार्ट के लिए अगर कोई कैंडल इस तरीके से उठी रहती है तो वो सपोर्ट का काम करती हैं, तो यहाँ से प्राइस आपको ऊपर कॉल की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। अब इसने देखिए क्या किया है, यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक सपोर्ट लेवल दिखाई दे रहा है। अगले दिन प्राइस ने क्या किया है, फिर यहीं से सपोर्ट लेके ऊपर उठा है, यहाँ पे नीचे आने की कोशिश भी करी मगर फिर यहीं सपोर्ट से ऊपर उठ गया है। तो सपोर्ट पे आपको देखना चाहिए प्राइस क्या कर रहा है, क्योंकि नीचे तो एसएल है ही नहीं। और यहाँ पे इसने ये बायर बिठाया है मगर इन बायर्स को इसने छोड़ दिया। अब चार्ट जो है ऊपर की तरफ जा रहा है, इन्हें अब निकाले बाद में निकाले, ये चार्ट के ऊपर है, ऑपरेटर के ऊपर है कि वो किस तरीके से चार्ट को चलाना चाह रहा है, मार्केट को चलाना चाह रहा है। अब देखिए इसने क्या किया, इस लेवल से रिवर्सल आ रहा था मार्केट में, ये देखिए इस लेवल से रिवर्सल आ रहा था, ऊपर एसएल है नहीं, तो मार्केट ने क्या किया, एक रेड कैंडल डाल रहा है, तो आपको इस लेवल से मार्केट में सपोर्ट दिखाई दे रहा है, नीचे आने की कोशिश तो कर रहा है मगर अपना ये जो सपोर्ट है, सपोर्ट को या पिछले दिन का जो लो है उसे नहीं काट रहा है। यहाँ पे भी आया तो भी इसने नहीं काटा और चार्ट ऊपर की तरफ चल रहा है। आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो इसमें आप छोटी सी बात ये कर सकते हैं, अगर आप ये समझ गए कि हाँ ये अपने लो नहीं तोड़ रहा है तो और आपको ट्रेड कहाँ लगानी है ये नहीं समझ में आ रहा है, तो जब डे हाई काट ले तभी आप इसमें ट्रेड ले सकते हैं आराम से। जब डे हाई काट ले तो आप इसमें आराम से ट्रेड ले सकते हैं। अब ये कितने दिन के एसएल खा रहा है, देखिए यहाँ पे ये जितने भी दिन के एसएल इसने इकट्ठे किए हैं उन्हें ये लेके ऊपर जा रहा है। अब प्राइस देखिए यहाँ पे आके रुक रहा है, ये देखिए यहाँ पे आके रुक रहा है प्राइस, फिर क्या कर रहा है, फिर इसने बैक जो है मतलब लास्ट डे है उससे सपोर्ट लिया, ऊपर की तरफ खुला, यहाँ पे इसने अटेम्प्ट किया ऊपर की तरफ जा रहा हूँ मैं, मगर ऊपर एसएल ही नहीं है तो क्या करेगा, करेक्शन लाजमी है। तो देखिए करेक्शन आया है मगर इसने यहाँ से सपोर्ट लिया है प्राइस ने। और आप देख सकते, देखिए आप कुछ लोग कहेंगे कि इसने यहाँ से क्यों नहीं किया, यहाँ से, यहाँ से क्यों नहीं किया इसने, ठीक है, यहाँ से क्यों नहीं किया। तो देखिए प्राइस यहाँ पे पहले नीचे आया था मगर फिर इसने इस तरीके से ये छोटे टाइम फ्रेम पे जब आप देखेंगे तो ये एम पैटर्न बनाता हुआ दिखाई देगा आपको। ओके, मगर फिर इसने जो बेड ऑफ कैंडल्स है यहाँ से सपोर्ट लिया है। और आपको अगर पता है कि हाँ यहाँ सपोर्ट है तो आप ये जानेंगे कि इसमें यहाँ पे कोई भी डोजी का अपर निकाले तो आप इसमें कॉल साइड देख सकते हैं। तो आप देखिए आपको अगले दिन भी यहाँ तक के टारगेट दिखाई दे रहे हैं। ये जो ऊपर चला है तो आपको अगले दिन यहाँ तक के टारगेट इसमें दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए इसने बायर बिठाया ना, मगर इन बायर को छोड़ा है और ये मार्केट इस तरीके से नीचे आया है और ये जो सपोर्ट प्राइसेस है, ये जो बेड ऑफ कैंडल्स का सपोर्ट बनाया है, यहाँ से इसने सपोर्ट लिया है, तो इसमें आपको सेफ टारगेट्स जो है वो यहाँ तक के बुक करने चाहिए, क्योंकि हमारे पास यही है ना स्विंग, हमें क्या पता है कहाँ तक चढ़ेगा। इस वजह से जो अच्छी स्विंग बनी हुई हो वहाँ तक के टारगेट्स आपको देखने चाहिए। अब देखिए ये तेईस तारीख है, ये तेईस तारीख की पहली कैंडल है, तो ये कितना बड़ा मूव गया है यहाँ पे, तो यहाँ पे असल है नहीं, ऊपर असल है नहीं। ओके, तो इसमें क्या बच रहा है, इसमें लास्ट में ये कैंडल दिख रही है आपको, तो ऑब्वियसली इसमें क्या होना चाहिए, अगर मार्केट ये जो हरी, लाल कैंडल डाल रहा है तो इसमें आप अगर देख रहे हैं पुट की ट्रेड ले रहे हैं तो आप ये ज़रूर से ज़रूर देखें कि क्या मार्केट इसका लो निकालता है, इस कैंडल का लो निकालता है। अगर लो निकालता है तभी आप इसमें पुट की साइड की ट्रेड की तरफ जाएं, ठीक है। अगर नहीं निकाल रहा है तो आप जो है शांत बैठें इसमें। अब इसमें क्या हो रहा है आगे देखने की कोशिश करें। देखिए यहाँ पे एसएल नहीं है, इस वजह से आपको ये देखना चाहिए कि अभी का फ़िलहाल प्राइस एक्शन क्या कह रहा है, क्योंकि ऐसे में ऊपर एसएल नहीं है, नीचे एसएल नहीं है, तो चार्ट क्या करेगा, एसएल क्रिएट करेगा। तो इसने देखिए ये एक रिजेक्शन कैंडल बना रखी है, जैसे ही इसका मार्केट ने टॉप काटा है तो आपको थोड़ा सा मार्केट इसमें कॉल की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ओके, और ये तीस मिनट का टाइम फ्रेम है जिसमें आपको ये रिजेक्शन कैंडल यहाँ पे काटती हुई दिखाई दे रही है, वरना ये जो प्राइस सेक्शन है इसमें देखिए यहाँ पे भी रिजेक्शन कैंडल बन रही है, यहाँ पे भी रिजेक्शन कैंडल बन रही है, और ये आपको छोटे टाइम फ्रेम पे यहीं पे कटती हुई दिखाई दे जाएंगी। तो आप यहाँ तक के टारगेट आराम से इसमें बुक कर सकते हैं, क्योंकि यही हमारे पास लेटेस्ट स्विंग है। अब देखिए इसमें क्या हो रहा है, इसमें एक मार्केट ने क्या कर रखा है, मार्केट ने यहाँ पे एक लेवल बना दिया है, यहाँ पे भी एक लेवल बना दिया है, यहाँ पे क्या कर दिया है, यहाँ पे सेलर बिठा दिया है, यहाँ पे मार्केट ने बायर बिठा दिया है, और ये जो चीज़ है ये इसकी लास्ट सपोर्ट है। ओके, ये इसकी लास्ट सपोर्ट है, क्योंकि अगर इस लेवल को तोड़ेगा तो ऑब्वियसली इसको और नीचे की तरफ जाना पड़ेगा।
अब मार्केट ने क्या किया, मार्केट यहाँ कहीं ओपन हुआ है और ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट कर रहा है, यानी कि इस लास्ट सपोर्ट से मार्केट ने सपोर्ट ली है और ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये सेलर बैठे हुए हैं मार्केट ने, इसका मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट देने की कोशिश की है। ओके, मगर ऊपर एसएल नहीं है तो इसलिए ये जो ब्रेकआउट है ये एक फेक ब्रेकआउट में कन्वर्ट हो गया है और प्राइस यहाँ पे इस तरीके से नीचे आया है क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने अच्छी खासी ट्रेंड लाइन बना रखी है। ओके, अगले दिन, और अगर यहाँ पे नहीं पकड़ पा रहे हैं आप, कोई बात नहीं, मगर आप ये तो देख पा रहे हैं ना कि मार्केट इतने दिनों से कितनी बड़ी ट्रेंड लाइन बना के चल रहा है। ये देखिए कितनी अच्छी ट्रेंड लाइन बना के चल रहा है। तो अगर मार्केट यहाँ पे नीचे की तरफ गैप डाउन ओपन हुआ है तो आप इसमें समझ सकते हैं कि अब इसमें पुट का ट्रेंड चालू होने की संभावना है। तो प्राइस देखिए यहाँ पे सपोर्ट तोड़ रहा है, जैसे पहले भी मैंने आपको बताया था सपोर्ट तोड़ रहा है, यानी कि यहाँ का सारा बायर ख़त्म कर दिया है प्राइस ने। तो ज़्यादा पैसा कहाँ पड़ा है आप खुद सोचिए, इसमें ज़रा ज़्यादा पैसा इसमें कहाँ है, ये जो ट्रेंड लाइन बनी पड़ी इतने दिनों की इसमें है, या थोड़ा बहुत ये जो सेलिंग में पैसा है इसमें है। वैसे भी ये जो सेलर है इसने बहुत प्रॉफिट देख लिया है, और ये जो बायर था यहाँ पे, और ये जो इसने इतने दिनों से यहाँ पे ये सेलर बैठा रखा था, इसका जो इसने ये ब्रेकआउट है, ये ब्रेकआउट देके इसने इसे भी ख़त्म कर दिया है। ओके, ये जो बायर था इसने ये जो ये गिरा के इसे ख़त्म कर दिया, ये बायर भी फिनिश कर दिया इसने। अब इसने ये जो ट्रेंड लाइन थी, इस ट्रेंड लाइन को तोड़ के यहाँ पे जो बायर था उसे भी फिनिश कर दिया है। तो ये चीज़ें आप समझ पा रहे होंगे। तो अब फिनिश कर दिया है अगर, तो ऐसे में क्या होगा, ऊपर जाने का मतलब नहीं है, नीचे ही आएगा चार्ट। तो आप देख सकते हैं नीचे चार्ट आ रहा है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा डायरेक्ट मूव है, यहाँ पे असल है नहीं। ओके, तो यहाँ से मार्केट ने सेलर बिठाने की कोशिश की थोड़ी सी, ये देख लीजिए आप यहाँ पे सेलर बैठ रहा है, कंसोलिडेट हो रहा है ना यहाँ पे। तो अगले दिन भी देखिए प्राइस इसी लेवल से जो है रिवर्सल ले रहा है, तो आपको यहाँ पे मार्केट पुट की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है। ऊपर वैसे भी एसएल नहीं है, तो ऐसे में कॉल की तरफ ना जाके आपको पुट साइड के ट्रेड की देखनी चाहिए, वैसे भी पुट का ट्रेंड हो रहा है। फिर देखिए गैप डाउन हो रहा है मार्केट, तो ये कॉल की कैंडल क्यों आ रही है, ऑब्वियसली पुट की साइड की कैंडल आनी चाहिए, क्योंकि आपको यहाँ पे भर भर के असल दिखाई दे रहे हैं मार्केट के, इसीलिए बड़े टाइम फ्रेम पे चार्ट को एनालाइज ज़रूर करना चाहिए, ये बात मैं बहुत बार कहती हूँ। और वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा, क्योंकि अभी मैं आपको एक बढ़िया खबर देने वाली हूँ, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। देखिए अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डायरेक्ट मूव है, हम अक्टूबर पे आ गए हैं, आप देख लीजिए अक्टूबर चल रहा है ये। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डायरेक्ट मूव है, जिसकी वजह से यहाँ पे कोई एसएल नहीं है। तो अगर मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट देखिए यहाँ पे लास्ट प्राइस का सपोर्ट लेके ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है, तो चढ़ेगा कैसे जब यहाँ एसएल नहीं है। मार्केट ऐसे ट्रेंड लाइन बना के चल रहा है, देखिए यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाई मार्केट ने। अब यहाँ पे इसने इसी लेवल से, यहाँ पे ये देखिए कंसोलिडेशन है, यहाँ पे इसी लेवल से मार्केट ने क्या किया है, रिवर्सल लिया है। या अगर आपको ये चीज़ नहीं भी समझ आ रही है तो ट्रेंड लाइन का किसी का भी, जैसे ये बनती है ट्रेंड लाइन, तो इसमें जैसे ये इस तरीके से चार्ट गिर रहा है, किसी भी एक स्विंग को डाउन कर देता है मार्केट, तो आप समझ सकते हैं कि अब ये ट्रेंड लाइन लेने के लिए दौड़ेगा। तो आपको यही दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, जब इस लेवल को इसने तोड़ दिया है तो आप समझ सकते हैं, ये देखिए ये एक सपोर्ट है, ये एक सपोर्ट है, एक सपोर्ट ही तो है, और जब नीचे गिर रहा है तो अगर इसने ये लेवल तोड़ दिया है तो आप समझ सकते हैं कि अब ये नीचे गिरेगा, कम से कम आपको यहाँ तक के टारगेट ज़रूर से ज़रूर देगा। ओके, तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये चार्ट कितना अच्छा गिरा है। तो ये देख लीजिए आप सात पाँच तारीख का किस, तो ये देख लीजिए आप, ये चार तारीख का चार्ट है, आगे तो चार्ट होने वाला है और प्रेडिक्शन वीडियो मैंने चैनल पे पहले ही डाल दिया है। तो आपके सामने मैंने अभी ढाई महीने का मतलब दो महीने कवर किए हैं एसएल की स्थिति पता होने की वजह से केवल कि कहाँ पे एसएल की स्थिति होनी चाहिए और उसके हिसाब से आपको मार्केट को कैसे समझना चाहिए। देखिए यहाँ से डब्लू से स्टार्ट हुआ था, ये देखिए डब्लू से स्टार्ट हुआ था, डब्लू मिडल का सपोर्ट लेते हुए चार्ट ऊपर ही ऊपर है। फिर एक दिन इसने सपोर्ट तोड़ा, वो एक दिन कौन सा था, ये वाला एक दिन था जब इसने यहाँ से सपोर्ट तोड़ा था, ये डाउन ट्रेंड आया था और यही काम इसने यहाँ पे भी किया था। मैं आपको बता देती हूँ, अभी मैंने बताया था आपको अगस्त में, ये देखिए यही काम इसने यहाँ पे किया था, ये इसने सपोर्ट तोड़ी थी जब, है ना, फिर ये इस तरीके से नीचे आया था। आपको शायद दिखाई दे रहा हो, यहाँ पे ना दिखाई दे रहा हो, मगर देखिए एक बड़ा डब्लू तो आपको, सॉरी थोड़ा, एक बड़ा डब्लू तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है और ये जो डब्लू मिडल के प्राइस पे आपको यहाँ पे चीज़ें दिखाई दे रही होंगी, ठीक है। और अगर आप देखेंगे तो ये भी डब्लू है मार्केट के लिए, ये भी डब्लू है मार्केट के लिए। फिर प्राइस डब्लू मिडल पे लेके बैठा हुआ था इन्हें बार बार, ठीक है। फिर यहाँ पे इसको ऊपर लेके बैठा हुआ था, तो यहाँ पे भी बढ़िया ट्रेंड लाइन बन रही है, मगर प्राइस ने क्या किया, इस डब्लू पे मार्केट को संभाला और फिर इस तरीके से ऊपर लेके गया। तो ये मैंने बेसिक क्लास अपने उसमें बता रखी है कि प्राइस किस तरह चलता है, तो स्टूडेंट्स के लिए भी मैं बता रही हूँ कि ये देख लीजिए, ये चीज़ वो चीज़ यहाँ पे भी वैलिडेट हो रही है। तो प्राइस एक्शन वैसे ही चलता है जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। ओके, और दूसरी चीज़ मैं जो आपको बताना चाहती हूँ, ये सारी ट्रेड्स हमने पकड़ी थी, ये मॉर्निंग वाली जितनी भी ट्रेड्स हैं हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे पकड़ी थी, हमारे ग्रुप में सबको दी थी मैंने ये ट्रेड्स। ओके, तो आप जो है आके हमारा प्रीमियम ग्रुप जो है चेकआउट कर सकते हैं, उसके स्क्रीनशॉट्स टेलीग्राम मेन चैनल पे मैं डालती रहती हूँ। ये देखिए ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसमें 5780 सब्सक्राइबर्स हैं। ओके, और काउंट इसलिए बता रही हूँ जिससे कि आप गलत चैनल में ना जुड़ें। market mirror, ये नमस्ते का साइन, 5780 सब्सक्राइबर हैं। और मैं इसमें आपको ये बताना चाह रही हूँ कि अगर आपको मेरा अपना ट्रेडिंग सेटअप सीखना है, जो मेरा ट्रेडिंग सेटअप है, मैं एक स्ट्रैटेजी के तहत ट्रेड लेती हूँ, अगर आपको मेरा अपना ट्रेडिंग सेटअप सीखना है तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि इसकी लाइव क्लासेस होने वाली हैं कल संडे को। और आप ये जो ऐड देख रहे हैं यहाँ पे, ये वाला, ये market mirror ओन सेटअप, इस ऐड को आके देख सकते हैं टेलीग्राम पे।
और मुझसे संपर्क कर सकते हैं। इसमें कॉन्टैक्ट वगैरह मैंने सब दे रखा है कि कहाँ पे कॉन्टैक्ट करना है, क्या है, ये सारे पॉइंट्स वगैरह आप आके वहाँ पे पढ़ सकते हैं। आप भी इस तरीके से सीखने की कोशिश कीजिए चार्ट्स को। आपको सिर्फ एसएल की स्थिति, सपोर्ट लेवल, रेजिस्टेंस लेवल की मदद से मार्केट में समझ में आएगा कि किस तरीके से काम हो रहा है, कैसे आपको देखना चाहिए। और अगर कोई क्वेरी हो, कुछ हो, तो आप टेलीग्राम पे आके मुझसे संपर्क कर सकते हैं। टेलीग्राम पे मैं बहुत जल्दी रिस्पॉन्ड करती हूँ, क्योंकि टेलीग्राम पे मैं काफ़ी एक्टिव रहती हूँ, तो मैं बहुत ज़्यादा जल्दी रिस्पॉन्ड करती हूँ। इस वजह से टेलीग्राम पे आके आप संपर्क कर सकते हैं। देखिए, जब आप टेलीग्राम पे आएंगे तो आपको ये जो लिंक दिखाई दे रहा है market mirror हेल्प डेस्क, ये मेरा लिंक है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये अकाउंट दिखाई देगा पारुल गोयल के नाम से, जिस पे सरस्वती जी का फ़ोटो बना हुआ है। तो आप समझ जाइएगा कि ये मेरा ही अकाउंट, मतलब मेरे से ही बात हो रही है आपकी। तो यही था मेरा वीडियो। प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आप वीडियो की भावना में बह गए हों तो एक इमोजी दे सकते हैं। अगर चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाइए। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि लाइव क्लासेस हो रही हैं, तो फिर आप मतलब बाद में जो आएंगे और बाद में क्वेरी करेंगे तो क्लासेस हो चुकी होंगी, इस वजह से आपसे कह रही हूँ। तो आपसे विदा लेती हूँ, फिर मिलती हूँ। Thank you very much.